चोपडा एजो किसने यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपडा आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ मेरे पैरे बच्चो इंडिया के प्राइवेट मेडिकल कोलेजेज की भारी भरकम फीस होने के बावजूद एक ऐसा स्टेट भी है जिसकी मेडिकल कोलेजेज की फीस 6 जे सकता है चाये वो किसी भी स्टेट का रहने वाला है इस स्टेट की कटोप भी कम रहती है कटोप की चर्चा हम लास्ट में करेंगे इस स्टेट के लिए रेजिस्टेशन रे ओपन हुये है जिनकी लास्ट डेट 20 जुलाई 22 है अगर आपका इसकोर कम है और आप 6 से 7 counselling के लिए registration एकी बार होते हैं इनके registration पहले अप्रेल में हो चुके हैं लेकिन जिन candidate ने apply नहीं किया था उनके लिए ये portal 26 जुलाई 22 तक दुबारा से open है मैं आपको clearly बता दूँ कि इसके बाद केरिला इस्टेट में MBBS, BDS, counselling के लिए कोई registration open नहीं होंगे केरिला ही एक मात्र ऐसा इस्टेट है जिसमें MBBS, BDS, counselling के लिए registration नीट result से पहले ही हो जाते हैं इसके बाद कोई registration नहीं होता है अगर किसी candidate ने पहले registration कर रखा है अप्रेल में तो फिर उसको registration करने की दुबारा से आउश्यक्ता नहीं है नहीं तो उसका application form reject हो जाएगा अब हम इसमें बात करें कि आपको registration कैसे करना है तो registration करने के लिए आप इसकी website cwe.kerala.gov.in पर विजिट करेंगे यहां पर आपको KEAM22 Candidate Portal मिलेगा इस पर आपने क्लिक करना है क्लिक करने के बाद में आपको यहां पर new registration का link मिलेगा यह वीडियो बनाने तक link अभी activate नहीं हुआ है लेकिन यह जल्दी हो जाएगा लेकिन ध्यान रहे इसकी last day 26 July 22 तक है अब इसमें मैं आपको important बात यह बता देता हूँ कि registration करते समय आपको जो documents upload करने है उसमें date of birth proof के लिए 10th की mark seat upload कर दे और nativity certificate के लिए आप अपने 12th की mark seat upload कर दे क्यूंकि केरिला स्टेट के domicile candidate के अलवा जो बाकी स्टेट के candidate होते हैं वो non-catellite 2 में category में आते हैं तो आपको यह category select करनी होगी और यह documents upload करने होगे अब हम बात करें cut off की तो cut off इसमें 21 में इसके stay vacancy round की last cut off करुना medical college fall card की 484 marks रही थी और इस बार यह last round की cut off 480 रह सकती है हलांकि first round और second round की cut off इसमें high रती है मगर mop up round और stay vacancy round की cut off low चली जाती है आप केरिला स्टेट के बारे में या फिर अन्य open स्टेट के बारे में जानकारी चाते हैं तो हमारी book इस video के description box से या फिर fees क्या है cut off किस प्रकार से है सभी round की cut off दी है केरिला स्टेट के अलवा बाकी स्टेट की जानकारी भी स्टेट की book में है तो आप इसको video के description box से download कर सकते हैं अगर आपको doubt है तो आप जो भी mobile number देंगे उस पर हम आप से संपर कर लेंगे आप अपने doubt दूर कर सकते हैं आप हमारी paid counseling भी ले सकते हैं तो ये जानकारी थी केरिला स्टेट के बारे में अगर आप इतनी fee support कर सकते हैं तो इस साल के लिए सबसे कम fees का यही state है और फिर से मैं दुबारा एक clear कर देता हूं कि केरिला स्टेट के mbbs bds के counseling के लिए registration इसके बाद नहीं होंगे 26 जुलाई last date रहेगी तो आप registration कर सकते हैं मिलेंगे नई update के साथ नए वीडियो में तब तक के लिए जैहिन